नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ अक्षय अमृत, इंसान कम प्रेमी ज्यादा आज मैं यहाँ प्रकृति की गोद में बेठा हूँ अपने पेत्रिक गाउं कल्मोई के माताजी मंदिर में मा कमल कालिका का प्राचिन और समत्रिक मंदिर है यहाँ यहां बेठा हूँ तो प्रकृति को देखता हूँ तो लगता है कि इस से खुबसूरत कुछ नहीं है और इश्वर्न जो हमें प्रकृति दी है उसको हमें सहेजना चाहिए उसकी रक्षा करनी चाहिए और हमें भी प्रेना मिलती है प्रकृति से पोधा किस तरह बीज से बढ़ते रहना चाहिए, कुछ कविताएं हैं, मोटिवेशनल कविताएं हैं, जो शायद आपको भी प्रेणा देंगी, वो मैं सुनाना चाहता हूँ, आप तक पहुंचाना चाहता हूँ, कि साथ रहेगी दुनिया सारी, बस खुद पर विश्वास रखो, मुश्किल हो, फिर भी मन्जिल को छू लेने की आस रखो, किसी डगर पर चलो भले पर, बात यही अब याद रहे, किसी डगर पर चलो भले पर, बात यही अब याद रहे, यहां रहो या वहां रहो, तुम हमको दिल के पास रखो, तुम हमको दिल के पास रखो, हमको पास रखो, वो आगे बढ़ते चलो, कि विफलता के अंधेरों से कभी भी तुम नहीं डरना, जहां चाई निराशा हो, वहां जाकर खुशी भरना, उन दिलों में जाकर खुशी भरिये, जहां पर निराशा शाही है, जिस जगर पर अंधेरा है, वहां जाकर एक दीव जलाईए, तो आपका दीव जलाना सार्थक होगा, महज इतनी गुजारिश है तुमी से ओ मेरे साथी, जहां भेला तिमिर हो अब वहां पर रोशनी करना, दिया वहां लगाईए जहाँ उसकी सक्जजरुरत है, जहां धेरा जादा है, वहां दिया लगाईए, और एक और मुक्तक जा दार है, रखे खुद पर भरोसा, रखे खुद पर भरोसा जो कभी भी वो न रोता है, यहा जो बीज बोता है, वही इंसा है पाता फल यहां जो बीजब होता है मेरी इस बात पर विश्वास कर लो साथियों अब तुम अगर खुद साथ हो खुद के खुदा भी साथ होता है तो दोस्तों खुद का साथ दीजिए और अपने जीवन को अंधकार से बचाईए उजाले की तरफ जाईए प्रकाश्माई कीजिए जीवन को हमेशा प्रेलना लेते रहिए खुद से लोगों से आगे बढ़ते रहिए और दूसरों को भी प्रेलना देते रहिए दन्यवाद